पूरा देश अभी लोकडाउन की परिस्थिती में है तो ये समय पे हम कर से बाहर नहीं जा सकते पर घर पे अपने फैमिली मेंबर्स और केट्स के लिए कुछ अच्छा बनाई सकते हैं तो मैं हूँ ममता भैट और स्वागत है आपका मेरी चैनल में आज हम गेहूं के आटे से क्रिस्पी पुड़ी बनाने वाले है तो मैंने दो कप गेहूं का आटा लिया है इसमें एड़ करेंगे 1-4 टीस्पून अजवाईन अजवाईदी को इसी तरह हाथ से मसल के हमें इसमें एड करना है अब सारे मसाले एड करेंगे तो मैंने यहाँ 1 पुड़ी पहुती टेस्टी बनती है अब हम इसमें ओइल एड करते है आप चाहो तो गीका भी यूज कर सकते हो करीब 3-4 टेबल स्पुन जीतना मैंने ओयल इसमेड कर लिया है अब अच्छे से मिक्स करेंगे अब हमें एक बार चेक कर लेना है कि मोयन कम या ज्यादा तो नहीं है इसी तरह मुठी बना के देखेंगे परफेक्ट ग्रिप हो रही है यानि कि मोयन का नाप बिलकुल परफेक्ट है अभी मैंने एक कप पानी लिया है तो इसमें से थोड़ा थोड़ा पानी हम इसमेड करते जाएंगे और टाइट आटा लगा लेंगे ये बात का हमें ज़रूर धियन रखना है कि पानी हम एक साथ एड़ ना करें अगर आटा लूज हो गया तो हमारी पूड़ी क्रिस्पी नहीं बनेगी तो हम थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करेंगे और थोड़ा सा टाइट आटा तयार करेंगे अब आटा मेंने अच्छे से गुर लिया है तो टकन से कवर करेंगे और करीब आधे गंटे के लिए साइड में रखेंगे और इतना टाइट आटा लगने में करीब आधे कप से थोड़ा सा ज्याधा पानी का मेंने यूज किया है और अधे गंटे के बाद आटे को हमें अच्छे से मसल लेना है और आज की रेशिपी का ये मीन स्टेप है आटे को इसी तरह अच्छे से मसलने से पूरी एकदम क्रिस्पी और सोफ्ट बनती है तो करीब 2-3 मिट के लिए हमें आटे को इसी तरह मसलना है और इसी तरह मसल में से हमारा आटा पहले से थोड़ा सोफ्ट हो जाएगा आप देख सकते हो हमें इसी तरह थोड़ा सा सोफ्ट आटे की जरूरत है ये पराठा से थोड़ा सा टाइट आटा है तो अब हम इसमें से लोईया तयार करेंगे आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके अपने क्रूप में चरूर शेयर करें और अगर आप मेरी चैनल पे नए हो और अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और पास में दिये गए बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नए रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे बेलने से पहले लोई को ऐसे दोनों हाथ की मदद से थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे ताकि पुड़ी हम अच्छे से बेल पाए साथ में हम ओइल भी गरम करने रख लेंगे ताकि जब हम पुड़ी बेल ले तो तुरत बाद हमारा ओइल भी गरम हो चुका होगा तो दोनों काम एकी साथ हो जाएगा हमें ज्यादा पतली पूड़ी नहीं बेलनी है और ज्यादा मोटी भी तो नहीं रखनी है इसी तरह मेडियम साइज में हमें पूड़ी को बेल लेना है आज हम पूड़ी क्रिस्पी बनाने वाले है तो पूडी पू लेना, इसलिए इसी तरब काटा चमत से हमें इसके उपर थोड़े से छेद बनाने है इसी तरब हमें सारी मठरी बेल लेनी है देखते हैं, ओईल गरम हुआ के नहीं तो इसी तरब थोड़ा सा आटा इसमें डालेंगे इसी तरह दीरे दीरे आता उपर आना चाहिए हमारा oil तो perfectly गरम हो चुका है तो इसमें मठ्रे को fry करेंगे साथ में ही हमें gas की flame medium कर लेनी है देश flame पे हम पुड़ी को नहीं fry करेंगी नहीं तो हमारी पुड़ी अच्छे से crispy नहीं बन पाएगी अगर जाता गरब हो जाता है तो गेस की फ्लेम थोड़ी देर के लिए लो करेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें ये पुड़ी को बीट बीट में पलटते हुए अच्छे से फ्राई करनी है आप ही ये रेसीपी ज़रूर राई करें और आपके अनुबो नीचे कोमेंट बोक्स में मेरे साथ चरूर शेयर करें गरम गरम चाई और कोफी के साथ तो ये पुड़ी बहुत ही टेस्टी लगती है आप कोई भी अच्छा या तो आमकी चटनी के साथ भी ये पुड़ी को सव कर सकते हो आप देख सकते हो पुड़ी का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है दोनों तरफ से हमारी पुड़ी अच्छे से फ्राई हो चुकी है तो पूड़ी को OIL में से निकाल लेंगे और ले लेते हैं एक BALL में और इसी तरह बाकी की पूड़ी को भी प्राय करेंगे पूड़ी जब अच्छे से ठंडी हो जाए इसके बाद 8-8 कidental में श्टोर करेंगे और जब बन हो तब यूज़ करेंगे घर पे बनाई हुई ये पुड़ी बहुत ही लंबे समय तक हम यूज कर सकते हैं तो फिर मिलेंगे एक नए रेसिपे के साथ और तब तक के लिए बाबाई गुक टेस्टी, स्टे हेल्दी, थैंक यू